आदिल पर बहुत सारे क्रिमिनल केसिज हैं मेरी मा तड़पती रही, मर गई राकी जी आप अभी पुलिस चोकी गए थे क्या आप आदिल के खिलाब कमने नियो दे या कि जी मर गई मेरी मा, आदिल नो तुम्हें मेरी मा माफ करीगी न मैं आदिल जितना पैसा तुम्हें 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 गर्फ्रेंट पर उड़ाया है होटलों में, ट्रावलिंग में भगवान माना था आपको, आदिल मुझे प्यार करने वाला देउता माना था, आदिल खुरान की कसम खाके भी धोका किया फातिमा हमेशा रहेगी मैं जाओंगी रोजे भी करूंगी उम्रा भी जाओंगी जिदावट आदिल मैं जाओंगी बहुत शुक्रिया इंसान चला गया है खुदा वही है, खुदा को नहीं छोड़ूँगी मैं जाने से पहले एक च्छेक दे कर गई थी मेरे बैंक का स्टेटमेंट आप सबको बेज दूँगी रादिल परड़क्शन के नाम से राक्यो रादिल का रादिल परड़क्शन के नाम से कि मैं बिक बॉस में जा रही हूँ आप इसमें पैसे दाल के मेरी मां का इलाज भी कराना और थोड़ा बद स्टोरी या राकी है वो करना तो आदिल ने बोला ओके डोंट वरी मैं चेक लिख कर गई थी उन्होंने रादिल परड़क्शन में जो है खुलाया लेकिन उसमें जूठा गुमस्ता दिया जूठा प्रोप्रेटर जो हुरता है न मेरी कंपने में वो दिया दस लग का चेक डाला मेरी मा की इलाज के लिए उसमें से पैसे नहीं दिया मेरी मा तड़ती रही मर गई मर गई मेरी मा आदिल नो तुम्हें मेरी माँ माफ करीगी न मैं आदिल जितना पैसा तुमने तुमने तुम्हारी गर्डप्रेंट पर उड़ाया है होटलों में ट्रावलिंग में शॉपिंग में आयाशियों में मेरी माँ की जान बचा लेते हैं न थोड़े पैसे देखर उसमें से एमाराइड डॉक्टर न इमिडियेटली बोला था कैंसर के लिए बहुत सारी चीजे बोली थी तुमने नहीं की मेरी माँ ट्रॉमा में चली गई में बिक बॉस में थी मेरी माँ ट्रॉमा में चली गई जस्ट बिकॉज ओफ यू आदिल ये तो मुझे मेरे भाई भावियों ने सबने बताया हमने अदिल को इतना फोन किया अदिल लोनावला के रेस्ट आउस में डांस कर रहा था फोन ने उठा रहा था बाहर मिजी कर रहा था मेरे भाई भावियों ने कहा के अदिल मम्मी के लिए पैसे बेज़ आदिल राखी बोलके गई है राखी बोलके गई आदिल मेरे को फोन मत करो भाबी मैं बिजी हूँ भाबी मेरे को फोन मत करो फिर एक दिन मैसूर की पुलिस जो है आदिल को एक तरिको उठा कर लेकर गई थी दो दिल जेल में रखाता हो वहाँ मैसूर में आदिल पर बहुत चारे क्रिमिनल केसीज है दुनिया है जिसको समर्तन करणा है करे मुझे इश्वर सपोर्ट कर रहा है मेरे फैन सपोर्ट कर रहे उतना काफी है जो आदिल को सपोर्ट कर रहे शायद उनके घर में मा और बेहने नहीं होगी उनके साथ बितानी होगा मा मेरी मरी है हजबन मेरा गया है दुख मुझे हुआ है cheating मेरे साथ हुई है तो शायद वो मेरा दर्द नहीं समझ सकेंगे चोड़ी चोड़ी बातों में सलमान भाई को बीच में नह लाए आप लोग प्लीज नहीं किसे के खिलाफ नहीं वो इसलिए कि आदिल के पास एक चाबी है तो ऐसा ना हो के रात को दर्वासा खोल के आजाए यूनो आप समझ सकते हैं और मुझे डर लग रहा है इसलिए मैंने का के एक पेर चाबी है तो चाबी मंगवा लीजिए प्लीज और कुछ ने, थैंक यू सो मच अधिल को मैं बहुत मोके दे चुकी हूँ बहुत मोके अधिल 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 को मैंने की आपस करेंगा हाँ सूबद तक कल तक मैं उनसे बात करना चारी थी मैं कह रही थी वापस आजाओ वापस आजाओ देर नहोजाए कही देर नहोजाए मैंने आदिल को कहा वापस आजाओ बढ़ कल रात को भी वो उसी के साथ थे ये कोई होटल है बताती हूँ रेसिडन्सी होटल ने दिखा नहीं सकती रेसिडन्सी होटल में वो लोग थे बता नहीं कहा पर मुझे नहीं बता थे वो लोग अच्छा है ना एक एंजोई कर रहे हो ना अदिल बीवी को छोड़के जिस बीवी ने आपको सब खुछ दे दिया मेरा भगवान माना था आपको अदिल मुझे प्यार करने वाला देवता माना था आदिल खुरान की कसम खाके भी दोका किया जिस ने उपर वाले को ने छोड़ा वो इंसान को क्या छोड़ेगा कसमे वादे प्यार वफा सब दोके है दो वादो का क्या कोई किसी का नहीं वो छूटे जूटे वादे हैं वादो का बस शुक्रिया दो फातिमा हमेशा रहेगी मैं जाओंगी रोजे भी करूंगी उम्रा भी जाओंगी जिदाउट आदिल मैं जाओंगी बस शुक्रिया इंसान चला गया है खुदा वही है खुदा को नहीं चोड़ोंगी चलिए बाब बाशुक्रिया आपनो खालो पी लो प्लीद